हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं किया जा रहा है लंबे समय से खाता धारक परिशान है उनका काम नहीं करने और बार-बार चक्कर लगाने को लेकर कई समय से शिकायते आ रही है कई बार उनको नोटिस भी दिया जाता है लेकिन उनके त्वारा खाता धारकों की साथ वहवार में कोई बदलाव नहीं आ रहा है गौर्दलब रहें कि बैंक में अधिकतर पेंशन धारी बुसुर्गों के साथ जाधा अभधरता होती है उपकन की एक मात्र बड़ी सरकारी बैंक होने की वज़ा से सेकड़ों की तादात में ग्रामिन इसी बैंक में लेन दिन करते हैं आए दिन उनके साथ बैंक कर्मचारियों द्वारा अभधरता की जा रही है बैंक के इस रवये से पूरे शेत्र में आक्रोश है जिसके चलते एक राहकों को बहुत ही परिशानियों का सामना करना पड़ता है इसी के चलते बैंक कर्मियों के खिलाफ कारिवाई की मांग को लेकर मारवाट साई सेवा संस्थान के अध्यक्ष और पद्रतिकारी जिला मुख्यले पहुँचे और पाली कलेक्टर वो बैंक AGM से मिलकर शिकायत की बैंक कर्मियों के खिलाफ कारवाई की मांग की श्री साई सेवा दर्शन सेवा संस्थान के अद्धक्ष देवेंद्र सिंग मीना ने बताया कि मारवाट जंक्षन स्थित SBI बैंक के कर्मियों द्वारा ग्राहकों के साथ सही भेवार नहीं किया जाता है ग्राहकों को किसी भी काम के लिए उन्हें बार-बार चक्कर कटाया जाता है ये पिछले कई समय से ऐसा होता है इससे पूर्वभी कई बार शिकायते की जा चुकी है पर कोई कारवाई नहीं होती इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि पिछले लंबे अंतराल से एक ही बैंक में कारी करने से इनकी दादा गिरी और अशोभिनिय वहवार बढ़ता जा रहा है बुजूर्ग से हाता पाई अभधरता धक्का मुकी इन बैंक करमचारियों की आम बात है इसी के चलते हम जिला मुक्या ने पहुँद जिला कलेक्टर पो SBI AGM को शिकायत दर्च करवाई है और शीक रही उनके खिलाफ कारवाई करने की मांग रखी जागरुक टेवे के समवादाता से बात करते हुए दिवेईन्द सिंग मीना अदक्ष ओंग साई दर्शन सेवा संथान इनों नहीं का जागरुक टेवे के लिए पाली से हस्त पाल सिंग के रिपोर्ट